आर्ट एंड एजुकेशन में आप सभी का स्वागत है आज हम करेंगे एक्सरसाइज 6.4 का दूसरा स्वाल पहला स्वाल मैं आपको करवा चुगा हूँ इसमें देखिए निमलिकित संख्याओं में से प्रतेक के वर्गमूल के अंकों की संख्या ग्यात किजिए बिना गणना के हमने इनको हल नहीं करना और केवल इनकी संख्या बतानी है बिना गणना किए कि इनके वर्गमूल में कितने अंक होंगे तो इसके लिए बच्चों हमरे पास एक फार्मूला है दी गई संख्या में अंकों की संख्या N बटा दो यदि N सम हो यानि कि अगर संख्याइं सम हैं तो हम दो से भाग कर देंगे उतने संख्याइं आजेंगी दूसरा है दी गई संख्या में अंकों की संख्या N जमाए एक बटा दो यदि N विशम हो संख्या विशम हो यहां हम करके दिखाएंगे आपको जैसे पहले सवाल है पहले सवाल में 64 में अंकों की संख्या कितनी है? दो तो इस में वर्ग मूल में अंकों की संख्या कितनी होगी एन बटा दो यानि दो बटा दो मेराबर एक तो इस का अंसवर आ जाएगा एक चौत्य सवाल में 27.225 में अंकों की संख्या कितनी है पाँच एक दो तीन चार पाँच तो यहां कुन सा परमदल लगेगा विशम संख्यागा विशम है तो एन जमा में एक बटा दो पाँच जमा एक बटा दो छे बटा दो तीन शेश सवाल दूसरा तीसरा और पाँचवाँ बच्चों कुद ट्राई किजिए और अगली वीडियो में हम आपको दशमलब संक्याओं से वरगमू लगयात करना सिखाएंगे